हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू आर्ट अफ कुकिंग आज हम बनाएंगे अद्रक की चाय अद्रक की चाय यानि कि जंजर टी वैसे तो चाय बनाना बहुत ही आसान है और मोस्ली सब को ही आता है लेकिन चाय में वो परफेक्ट फ्लेवर लाना सबसे इंपोर्टेंट होता है तो आज हम उसी फ्लेवर के साथ बनाएंगे एक परफेक्ट अद्रक की चाय यहां पे मैं तीन कप चाय बना रही हूं तो तीन कप चाय के लिए यहां पे हाफ पानी और हाफ मिल्क लेंगे यानि कि दूद तो तीन कप चाय के लिए हम डेड़ कप पानी लेंगे जैसे कि आप एक पैन में हम डेड़ कप पानी लेंगे ये पानी हमने ले लिया है अपने पैन में और अब हम चाय बनाने को पूरी तरीके से तयार है अब ये पैन हम गैस की फ्लेम उन करके गैस पे चड़ा देंगे तो जैसा कि आप देख रहे हैं हमारा पानी बॉइल हो रहा है और इस कच्चे पानी में ही हमें सीधे अपना इंग्रीडियंट्स नी डालने हैं जो हैं चीनी चाय की पत्ती और अद्रक अद्रक हमारा सबसे में इंग्रीडियंट है क्योंकि हमाने अद्रक की चाय बना रहा है यहां पे मैंने एक इंच अद्रक लिए आपको अगर जादा कड़क चाय पसंद करते हो आप तो आप थोड़ी और अद्रक ले सकते हैं वरना अतीन कप चाय के लिए इतनी सफीशेंट है इसको हम अच्छे से कूट लेंगे इस अद्रक को यह हमने अपनी अद्रक वाद अच्छे से क्रेश कर ली है जैसे आप देख सकते हैं और हमारा पानी जो हमने चड़ाया था वो भी बॉयल हो गया है पक चुका अच्छे से अब हम इसमें एक क्रेश्ट अद्रक डालेंगे पानी में और अद्रक के फ्लेवर को पानी में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाने देंगे जैसे आप देख रहे हैं अद्रक अपना फ्लेवर अच्छे से पानी में मिक्स कर रहा है और अब हम चाई की पत्ती डालेंगे यहाँ पे मैं देड़ चमच चाई की पत्ती डाल रही हूँ आप ज़्यादा स्ट्रॉंग टी प्रिफर करते हो तो आप दो चमच भी डाल सकते हैं और अब इस चाई की पत्ती, अद्रक और पानी को बहुत अच्छे से एक दूसरे में घुल मिल जाने देते हैं तो यह अच्छे से चाई को हम पक जाने देंगे इसको थोड़ी दिर ऐसे ही लो फ्लेम पे पकने देंगे आप देख सकते हैं हमारी चाई बहुत अच्छे से पक रही है चाय की पत्ती का बहुत अच्छा color आ गया है चाय की पत्ती और अध्रक का अब हम इसमें दूड डालेंगे डीड़ कब दूड डालेंगे हम डीड़ कब पानी लिया था हमने और डीड़ कब हम दूड डालेंगे यानि कि one and a half cup of milk अब हम इसमें sugar एड़ करेंगे तो आप बहुत मीटा पसंद करते हो तो आप जादा भी डाल सकते हैं या कम लेते हैं तो अपने टेस्ट के कम भी कर सकते हैं चीनी तो हमने अपने सारे इंग्रीडिंट्स टाल दिये हैं चाय के अब में काम है मारी चाय पकेगी अब इसको पकने देंगे एक बॉयल आने पर एकदम लो फ्लेम में कर देंगे चाय को और इसको दो से तीन मिनिट तक अच्छे से पकने दीजे लो फ्लेम पर जैसा कि आप देख रहे हैं हमारी चाय बहुत अच्छे से लगभग पक चुकी है इसमें अच्छा सा कलर आ गया है अब यह पूरी तरीके से पक चुकी है अब इसको हम चान लेंगे यह देखिए यह हमारी अद्रग की चाय बनकर पूरी तरह से रेडी है जर अले हमारी